आज ओलम्पिक के सेमी फाइनल मुकाबली का नतीजा जो भी आए भारती महिला होकी टीम ने पहली बार यहां तक पहुँच कर इतिहास रच दिया है सुमवार को भारती महिला टीम को सोशल मीडिया पर बधाई देने के संदेश मिलेने लगे खास बात यह रही कि बहुत सारे फैंस कोच शोड मारिन की तुलना फिल्म चक्दे इंडिया में शारुख खान के निभाई किरदार कोच कबिर खान से कह रहे थे इस बीच जीत के बाद कोच शोड मारिन ने टीम के साथ एक सेलफी शेर की और ट्वीट में लिखा सौरी फैमिली मैं फिर बाद में आऊँगा इस ट्वीट पर शारुख खान ने भी प्रतिक्रिया दी उन्होंने लिखा हाँ हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं लोडते वक्त कुछ गोल्ड लेते आईए बिलियन फैमिली मेंबर्स के लिए इस बार धनतेरस भी दो नवंबर को ही है फ्रॉम एक्स कोच खबीर खान ट्वीटर पर हुई ये बातशीत देखते ही देखते वारल हो गई और इस पर सोशल मीडिया यूजर्स के अलग-लग रियक्शन भी आने लगे लेकिन इसके साथ ही ट्वीटर यूजर्स ने मीर रंजन नेगी पर भी चर्चा शुरू कर दी यूजर्स का कहना था कि शारूखान जहां फिल्म में कोच बनकर सुर्किया बटो रही हैं वहीं जिन पर वो फिल्म बनाई गई उन्हें भूलना नहीं चाहिए दरसल चक्दे इंडिया फिल्म को भारत के पूर्व होकी खिलाडी मीर रंजन नेगी से इस्पायर बताया जाता है इस फिल्म की कहानी को बॉलिविड के स्क्रिन राइटर जैदीप साहनी ने लिखा है फिल्म में कबीर पर जिस तरह से जूटे आरोप लगे कुछ वैसे ही असल में होकी पिलेयर मीर रंजन नेगी के साथ भी 1982 के एशियाई खेलों में हुआ था नेगी पाकिस्तान के खिलाफ फाइनल मैच में भारती होकी टीम के गोल कीपर थे जिसमें भारत को साथ एक से हर का सामना करना पड़ा इस एक मेच ने मीर रंजन नेगी की जिन्दगी को पूरी तरह से बदल दिया आलोचकों ने उन पर रेश्वत लेने का आरुप लगाते हुए उन्हें गदार तक कह दिया बाद में उन्होंने कई वर्षों के लिए होकी से सन्यास ले लिया मीर रंजन नेगी ने होकी में वापसी 1998 के एशिया खेलों के लिए गोल कीपिंग कोच के रूप में की जिसमें भारत की राश्ट्वी होकी टीम ने गोल्ड मेडल जीता इसके चार साल बाद नेगी को भारत की महिला रास्ट्वी होकी टीम के गोल कीपिंग कोच के रूप में निउक्त किया गया इस टीम ने 2002 के अंतरास्ट्वी खेलों में गोल्ड मेडल जीता नेगी 2004 के होकी एशिया कप में गोर्ड जीतने वाली महिला टीम के साहे कोच भी थे बता दें कि चगदे इंडिया फिल्म में वो सलहाकार थे और छोटे से रोल में खुद भी नजर आए हाला कि नेगी और जैदीब दोनों ही इससे इंकार करते रहे कि फिल्म में कोच का करेक्टर उन पर आधारित है हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद